सड़क भी हमारी है, सकता भी हमारी है हमें साइड ना देने की गुष्ठाखी आपने कर डाली है अब भुगतनी पड़ेगी आपको सजा क्योंकि हम हैं पाशक पती और विधाया के हमारे मुबोले चाचा आज की एक खबर फोर विलर्स वाले जरूर देखें अगर आप रोट पर हैं और आप अपनी फोर विलर्स से कहीं जा रहे हैं तो जब पीछे से हौर ना है ना तो एक बार देख लीजिए गाड़ी किसी भाश्पा नेता की, नेता के भाई की या नेता के पती की तो नहीं है क्योंकि अगर किसी कारण्स वर्सा आपने उन्हें साइड नहीं दी तो आप कभी वही हालत कर दिया जाएगा जो अमोल दीप सिंग का किया गया है और उस पर उस नेता का संबंद अगर किसी भाश्पा के बड़े नेता से है तो आप भी उसे कुछ नहीं कर सकते है क्या है पूरा मामला? किस बात को लेके मैं आपसे बात कर रहा हूँ? सब कुछ बताता हूँ शनिवार रात एक बहु प्रतिष्टित मेटकल इस्टोर संचालक अमोल दीप सिंग अपने पत्नी के साथ थार गाड़ी में डिनर करके घर लोट रहे थे अमोल दीप की पत्नी के अंसार अफीम कोठी के पास ओवर्टेक के दवरावन अशुदा नगर के भाजपा पारशद सौमे शुकला के पती अंकिश शुकला सक्ता के नशे में चूर होकर बार बार ओवर्टेक के लिए हॉर्ण दिये जा रहे थे लेकिन साइड रहोने के कारण अमोल उन्हें ओवर्टेक के लिए साइड नहीं दे पाते हैं फिर क्या हुआ पारशद पती के गुस्सा आ गया गाड़ी को रॉंग साइड से रगड़ते हुए ओवर्टेक करके गाड़ी अमोल की गाड़ी के सामने आकर रोक देते हैं इसके बाद पारशद पती अंकिश शुकला अपने साथियों के साथ मिलकर मेड़कल इस्टोर संचाला को पीट पीट कर मरना सन कर देते हैं हालत यह है कि अमोल को दिल्ली स्ट किया गया है वे गंगाराम हॉस्पिटल में भरती है हास्पिटल की मेड़कर रिपोर्ट्स के नसार अमोल की एक आक की पुत्री तक बाहर आ गई जबकि दूसरी आक साथ प्रत्चत छतिक रस्त हो गई इस प्रक्रण में खूब किर्करी होने के बाद रायपुर्वा पुलिस ने अमोल दीप की तहरीर पर यूपी ठक्तर जीवी 9291 के चालक वा भाजपा पारशद वा अन के खिलाप IPC की धारा 324, 354, 504 और 506 में मुकदमा दर्ज किया था लेकिन किसी का नाम नहीं खोला था बताया जा रहा है कि अंकित विधान सभा अध्यच सतीश महाना की खास राजनीती नजदी की वाले है उनका वार्ड भी उनीके विधान सभा में आता है सुत्र कंसार विधायक सतीश महाना ने पुलिस के आला अधिकारियों को कहा है कि दोनों तरफ के लोगों की सुन कर ही आगे का फैसला ले और उनका पिये लगतार अंकिर शुकला का साथ दे रहा इस वज़े से मामूली धाराव में कदमा दर्ज किया गया था और जिसमें किसी भी आरूपी को किरपतारी संभव नहीं थी इसके बाद वेपारियों ने प्रदशन किया एक जुठ हुए भाजपा कहीं अल्व संख्यक मोर्चक का भी विरुवत प्रदशन हुआ ग्यापन दिये गए तब कहीं पुलिस की कान आख खुलते है पुलिस हरकत में आती है संयुत पुलिस आयुक्त आनन प्रकाश दिवारी ने बताया है कि पुलिस ने आरोपित भाजपा नेता अंकिश शुकला का नाम मुकदमे में खोल दिया है इसके साथ ही पुलिस मुकदमे में अंग भंक की धारा 326, बलवा की धारा 147, 148, 149 और जानमूज कर चोट पहिचाने की धारा 330 बढ़ा दी है DCP Central प्रमोद कुमान सिंग ने बताया कि वीडियो फुटेज दिल्ली जाकर घायल अमोल दीप के बयानों के आधार पर अंकिश शुकला, जिसस्षी शुकला, सतेंदर बाचपेई, सूरस्तिर पाठी और अंकुर सिंग के नाम हमलावरों के रूप में प्रकास में आये है आपको बताते चले कि अब अंकिश शुकला के गरपतारी के चांस बढ़ गए है क्योंकि IPC की धारा 326 में 10 वर्स तक की सजा का प्रहुधान है दोस्तों आप देखना ये होगा कि अंकिश शुकला जिसके वरिष्ट भाचपानेताओं से संबन्ध है क्या उसको बचा ले जाएंगे अमोत को क्या न्याय मिलेगा क्या इसके साथ भी उसी तरह का हस्र होगा जैसे किसी अन अल्फ संख्यक संबदाए के लोगों के साथ जब लोग करते हैं तो उन्हें मंचों पर माला पहना है जाता है क्या अंकिश शुकला को भी स्कृत्त के लिए भाचपानेता मंचों पर माला पहनाएंगे ऐसे इसी से जूड़ी हुई खबरों को आगे इसके अपडेट के लिए बने रहें कवीर नीज के साथ नमस्कार